करती को भी नी जानते हो तो भी हाथ में दो लॉंग या पांच लॉंग बांदेना तुलाब मिल जाएगा पांच शे महिने के लिए और जितनी दुकाने दुकाने बंदी रहती हैं दुन की दुकान नहीं चलती मैं आपको बता जिता हूँ पीली राई लो साथ बार उसारों और दुकान में से प्हेटते जाओ बाहर की ओ आपकी दुकान कैसी बंदी हो तो खुल जाएगी समंद्र की जुरू दिए एक नीबू दो मिर्टी या पांच बांदो ज्यादा बड़ा जिजमान है तो और दुआये पे टांग दो उसके घर की जैसी दुकान की निक्रिप्टी हो खत्म हो जाएगी इसमें कोई मंत्र ही पड़ना घर में देवी देवता को जग्रत करना है तो गूगल जला और आउती दो धुआ कर दो पुरे घर में घर में कैसा भी नीच आत्मा भाग जाएगी छोड़ चाड़के और यदि किसी घर में नीच आत्मा प्रिवेस कर गई तो भगाओ के कैसे जैसे सेने टाइयर से कोरोना भगा दिया जैसी घर में गुरू मंत्र से गाहितरी मंत्र से जो लाइक हैं जिनको लिए सास्ट प्राण कहते हैं स्रोति इसमृति विद्वानों का जो गाहितरी को दूप में और गाहे के उबलों पर और गाहे के घरता से पांच-च्यारा आउती देखर कर दीजिए घर में नीच आता भाग जाएगी अगा इस्परे हो गया पुरे गर का और जितने दुकानों में मुल्ले लोग आते हैं जुआ देते दुकानों में लोग कैते पहला दो मी चलता है लोग वालू क्या करके लाते हैं वें लोवान का देते है अब तुमाइगा घर में हमां जी बैठे लोवां सूंग रहे हैं आपके दुकानों में गूगल की धुनी दे की आपकी दुकान यहां से वापो जाएगे लेकिन लोहवान से आतीदियोगे धुओए दिखाओगे तो बस सोते रहोगे क्म करण की तरहें कोई गणाय कोई से तो महींतिय निके डूटी फैल गई है हैं लोहवान उनको दिया जाता हैं जो जिन्द होते हैं खबी सोते हैं मसान होते हैं गठ़ोरी होते हैं जो निश्ट नीचे उनी की आत्माय होते हैं तुश्चाइट्माय होती हैं मैं इनके घर में इल्टा सिधा खानिपान होता है वो लोहबान की डुनी दिटे लिए इसलिक देयं कि उनकी और चंस्था पूंगत मासहा अर अही हो भक्चम भक्चम हो जाएं अबक्ष तयार हो जाएं राक्षश रहुनी की जिन जिन्नाथ पैदा हो जाएं वह लोग धूनी देते हैं लोगवान की कियू लेकिन अपने सद्धय पूछले लेकिन अपने सद्धयव से पूछलेना टब कोई काम किया करो हो जो भी तौहरे हैं ओजधर्श्रक हो जो भी तुमारे अजरके बड़े बजर्क लोगों हो उनんと पूछ लोगे तो तुम्हारे जीवन में कभी निरास्तार नहीं आएकी कभी नीचा नहीं देखना पड़ेगा जया मैं आपको आश्पास्त वह गारांटी दिता हूं का आहस्त में लों गांधर भानदने से कि पांचे महीनेके लिए याव जाता है फिर समझ में आता में पांचे मेल थी और फिर पानचे तरी लिए ललाग और परमानेंट इल सोड़ियो झाहिते वह तो कि अच्छे सातकिय पात्य ले जाना तो आपकी बाधा को समझ आए लगा हुआ कि छोटा मोठा जोखा में चोटी मोटी सर्दी अर्दी हो गई है खांसी मासी उट रही है थोड़ा बत बुकार आ गया काम दाम से तो गर की माताएं बहने चाय काड़ा बनाके दूद बूद हल्दी वल्दी डाल दूल के बढ़िया आपको ठीक कर देती है करती करती है बस व अजमान बांदेता है साथ में कोई महला है तो उसको लिए हींग बांदेता है हाथ में हींग से भी उल्टी जो निश्टात्मा है और घरबादान पेट में बच्चा है और हींग बांदे हुए है तो मसान चड़ जाएगा इसलिए हींग ना बांदे क्या करना चाहिए मात् हमारी माता है बहुत अच्छी जानती है जब बच्चा पेट में होता है तो बिटियों से कह रहती है चाकू रख लो पने पास तब से अच्छा पाए यह इसको कोई नहीं काल सकता माचिस कीडी भी रख लो पने पास जहां पर आप लेटते हो आपर आग दिला के रख लो तो मारे घर में कोई भी निस्ताकमा नहीं गुस्पाएगे आपकी गरवाधान बेटी बेटा का बच्चा खराब नहीं होगा लेकिन अब करें तो करें क्या घर में देखने को नहीं मिलते हैं गाय के कंडे घी कौन देखे कंडे नहीं देखने को मिलते क्योंकि गरगर गैस रखी है कंडे आए कहां से बलाएं दस रुपरिया कंडे की चक्कर में बाबा लोग पांच जार बीस जार पटास रुपर लूट लेते हैं लेकिन हमारी माता हैं बहने जो बड़ी पुरानी हैं उनके घर में बच्चे गर पात नहीं होते थे पता लग जाए डुकरी को तो इतना अंसासन करती थी आज की सासे क्या करते हैं तुछ भी नहीं कर रही है टीवी देख देखके नकल कर रही हैं पहल की सास को देख लेते थे ना तो बहुत कमरे में से नहीं निकलती थी और कहते दी बड़ी खतरनाख सा कि यदर आज इसाथ नहीं करना डूलते oldest कि क्या बोलते हुंगे लेकर पाइल की साथ अतना प्यार करती थै कि आप जीन्दगी में स्भू कोई थाझी बहू है अपनी साथ को छोड़ती लेकिन आज की साथ तो चूड़ती ने है कि अचल तीवी यों की सास है और टीवी वाली बहुंए आ रही तो दोनों वेवनती नहीं को तो कि दोनों टीवी है जब 6 लोग है तो 6-6 लोग आपनों टकराता है इसलिए टेली विजन से बहुत लोग सुधर भी गए और बहुत लोग बिगड़ गए है सादू संत मात्मा यादी टीवी पे समझाएं तो आपत्ती खड़ी हो जाएं और कुछ चीजिए ऐसी दिखाई जा रही है उस पर आपत्ती नहीं लोग समर्थन करते कि क्या नाटक चल रहा है कि बहुत अच्छा साथ में जली खोलना है कि साथ भड़का उन्हां तकार रहा है अ अरे कही लोग तो बिक बाउस को टैया देखते बिक बाउस आने वाला है एक बाड़ भास देख लोगे अच्छे लोग तो बिजिन्दगी बिक बिक बाउस बन जाएंगा और कही लोग तो रोटी छोड़ते थे विकवास की चक्र में मैं सही कह रहा हूं है मैं लडाई हो जाए लिकवास नीचोड़ते क्यों कि उसमें ग्यान मिलता है बढ़काने का पैन पैनाओ का खान पान का रहन सहन का लोग थप्पे से देखते हैं उस पर कोई आपती नी उड़ती आपती है उल्टा है वाई सब उल्टा सुल्टा चल रहा है लेकिन वहां में कभी जूरूत नहीं है कि हम तो सेल पहें उन्नीस सो निन्नारवे से चल रहें हैं चलते रहेंगे कोई रोकने वाला नहीं जनमा कि मुझे रोक दिखा देंगे अपनों का सरकार पूरे बिश्ट के आदे आप पर काफते हैं अच्छे लोग मौन हो जाते हैं पंडोकर सखाय की दरवार की सकती है चलते हैं दरवार की ओओ बोले पंडोकर सरकार की है सबसे पहले एक पूर्वत पर्चा है पूर्वत मने पहले मिल चुका है कुछ दिक्यत हुई है मुक्यस गुपता जी कहां से लोटाया गया था हमारे पाद दुफर में आये थे शाम कल में जिनकी पत्नी को पीड़ा है और पर्चा भी लेके आये थे तो हमने उनसे कहा कि मैं यहां तो नहीं देखूंगा लेकिन आप दरवार में प्रगट हो जाएंगी तो हम देख लेंगे बिनाएक नाराइन आ जाईए डाक्टर के यहां जाते हैं मरीज ठीक होते हैं मरीज को रोग बढ़वी जाता है गुरू के यहां जाते हैं रोग ठीक हो जाते हैं ठीक से आपचान नहीं पाता है या ध्यान नहीं दिया तो तो बढ़वी जाता है मुझे एक किसी भी प्रकार से कोई भी इतराज नहीं है जब मैं माइक से ठोक के बोलता हूं तो माइक से ठोक के सनना चाहता हूं को कि दूनिया के लोगों को भी एक्दम सुदार हो जाएगा रास्ता मिल जाएगा कि कहां कमी हुई कहां चूप हुई कि जिसकान से दिक्क्यत है आए जो पड़े लिखें वह आगे आजा जो कम पड़े लिखें पीछे पहुंग जा कि माता जी सिर्पे डुपटे डा लीजिए और पासमा जाए और पासमाइए कि माई उठा लीजिए इसको इसको ऐसे करिया है कहां से आए मिया महाराष्ट्र कोलापुल हमारा पर्चक आए जानुन देख कानुन भी कहता है बमजाता है कि आपको अमुक बीशामे में बलाया जा रहा है दस्ता वजिस सहे इतने वजए उपस्तों हमारे पास जब आयए तो मैंने का अपने पर्चिया लेके उपस्तों प्रक्रत हो ना क्योंगी हम बंदे कमरा में पढ़ भी लेंगे तो किसने देखा है आप हमारे हाथ के लिखी हुए पर्चे दीजिए और पर्चे दीजिए हमारे हाथ के का है एक है एक है पहले सब लोग आप पर्चे के ऊपर जाईए मैंने लिखा क्या है इस्तिकी का नाम जैस्तिरी है डादा देवी डिया देवी का ब्रेंट टूमर है इलाज हुआ है गांट निकला दिया है सिर में पीड़ा है ब्रेंट में दिक्केत है डक्टर बीरन डक्टर प्रवु का इलाज चल रहा है साथी पिता जी पितर बने हैं उनको इस्थान ग्यां में देना पड़ेगा यह लिखा लाश्तिरी यह लिखा तो साथी यह तो हुगा सब कुछ आपका यावरा ब्यावरा और इसमें खेड़कर जी का नारान जी का यह जो हमने बताए हैं यह सब आपको फिर्मान दिया गया आपके यह पर जन है यह लोग है इनमें आप जनमें उनकी आप बहु हैं और ये पितर लोग परशन का एई बात हैं अब आप नई समस्था आपकी आगई तो यहां जितन वो रोग खतम है तो पंडोकर सकार के द्वारा जो था वो खतम हो गया है तो इसकार तो यह नहीं है या भुखार नहीं आएगा अब फैपड़े घराब नहीं होंगे अब विकलांता नहीं आएगी अरे भीया मनुष्य हैं तो रोग बढ़ भी सकते हैं अन्रोग भी आ सकते हैं इसका मतलब यह नहीं कि पंडोकर दाम आए तो और रोग हो गए नो आपको इस समय पी लिया है इनको जॉंडिंस है और डॉक्टर इनको पी लिया बताएगा लीवर इंफेक्शित है और इनको भोजन करने से इंफेक्शित हुआ है कैका अमने कि मेरी वात सुन्गा है आभ दोनों अंतर है यह ब्रेट तूमर है इनको इस समय लीवर के अंदर लीवर के नीचे दो गांठे हो गई हैं, डॉक्टर ने तो 3 बताई जैंगें, गरवासा पितादी जो नर्विस्ट जुड़ा हुआ है, डॉक्टर ने इनको 3 गांठे बताई हैं, नहीं बताई हो चेक करा लेजिक आगगी अगरिया, बताई कि नहीं बताई हैं, माइक लेजिए, देखाओ र और इस परसी मैं पहले से लिका का हूँ कि आपको टीन गाठे हैं लीवर में गाठे गर्वासा में इस्पेक्सट है और इनको पीलिया जॉन्डिस है और यह आमने लिखा का है यह भी देख लिए नहीं बाद में कहें कि गुरुजी ने दर्वासा बोला था पर कितनी बोल दिया लिवा बल दिया पढ़िए दखिये पीछे में बिनायक भी आप पीछे स्पेश्प लिखिये का लिखा है सब से नीचे से उपर लिखा एक जब त अब लिखा नाम भी सही बताया है सब आपने बताया एक दो दॉक्तर नी एलाज किया है दो बार उसका अपरेशिन वाइश्प आपने बताया है तो यह पंडो कर शाही किरपा है था और हम लिख रहे हैं कि इनको बरत्वान में कोई भी टूमर पूमर नहीं है अभी थाईल पर हमने भी इसमें तीन गाठे लिखी है भी यह लिखा है कि लिखा नहीं नहीं है तो हमारे हां पूछा पांची जहांका जोगी की आवस्टता नहीं होती है हमने के दिया यह बादा है इसको ततकाल डॉक्टर को दिखाओ नहीं तो यह कैंसर में जबलब हो जाएगा अभ लेकिन बाद में हो जाएगा कमजोरी जैसी आई और वो कैंसर में डवलब हो जाएगा बदल जाएगा रूपांतर हो जाएगा आपके एक रूपा चाहिए इसकी लिखाओ